तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Sonu Singh और आप देख रहे हैं Sonu Singh PPT wale. आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं Global Mergers and Acquisitions के बारे में। बहुत सारे एग्जाम्पल्स के साथ कवर करने की कोशिश करेंगे हम इस टॉपिक को, तो लास्ट तक देखना इस वीडियो को ताकि आप अच्छे से इस टॉपिक को समझ सको। एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से लिखवा के ले लो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है। तो स्टार्ट करते हैं हम अपने एक एग्जाम्पल के साथ। अब मान लो कोई एक कंपनी है जो इंडिया में है, जिसका नाम है कंपनी ए, इंडिया की कंपनी है। अगर वो कंपनी मर्ज करती है या हाथ मिलाती है कल को कंपनी बी के साथ जो कि इंडिया से बाहर है, किसी और कंट्री में है, किसी और देश में है, और दोनों कंपनियाँ हाथ मिला के एक तीसरी कंपनी बना लेते हैं कंपनी सी, जो कि एक नई कंपनी है, ठीक है, उसको ही हम बोल देते हैं Global Merger. ए और बी आपस में मर्ज होके कंपनी सी बन गई, ठीक है। ए कंपनी किसी और कंट्री की हो सकती है, बी कंपनी किसी दूसरी कंट्री की हो सकती है, ठीक है। इसका एक एग्जाम्पल ले सकते हो आप। ए कंपनी कौन हो सकती है? Vodafone हो सकती है। Vodafone यूके बेस्ड कंपनी है। Vodafone ने अगर इंडिया की Idea कंपनी के साथ हाथ मिलाया और तीसरी कंपनी बनाई वी आई, तो उसको हम बोलेंगे Global Merger. वहीं दूसरी तरफ देख लो, कंपनी ए है जो कि सेम किसी और कंट्री की कंपनी है, किसी और देश की कंपनी है। अगर वही कंपनी एक्वायर कर लेती है कंपनी बी को जो कि इंडिया की कंपनी है, तो क्या हो जाता है? Global Acquisition, ठीक है। कंपनी ए ने अगर कंपनी बी को एक्वायर कर लिया, हाथ नहीं मिलाया उसके साथ, बोला भैया आज से आपकी कंपनी मेरी हुई, ठीक है, ये लो जी जितना भी आपका वैल्यूएशन बनता है ये लो पैसे, हमारा मैक्सिमम स्टेक आपकी कंपनी में अब मेरा हुआ, ठीक है। अगर वो 51% से ज़्यादा, 51 या 51 से ज़्यादा स्टेक ले लेती है कंपनी बी में, तो उसकी कंपनी हो जाती है वो, ठीक है। अब कंपनी ए कौन हो सकती है? वॉलमार्ट हो सकती है। अगर वॉलमार्ट एक्वायर करती है इंडियन कंपनी फ्लिपकार्ट को, तो उसको बोलेंगे Global Acquisition. दोनों के बीच में डिफरेंस आप समझ गए होंगे कि Global Merger का मतलब हो गया कि दो कंपनियां मिलकर एक तीसरी कंपनी बना रही है, लेकिन Global Acquisition का मतलब हो गया वॉलमार्ट एक्वायर कर रही है फ्लिपकार्ट को, ठीक है। यहाँ पे कोई भी कंपनी खत्म नहीं हो रही है, वॉलमार्ट का बस स्टेक ज़्यादा हो गया, जितना भी कंट्रोल था वो वॉलमार्ट के पास चला गया, उसको बोलेंगे Global Acquisition, ठीक है। अब लिखने वाली टर्म में समझ लेते हैं Global Merger का मतलब क्या होता है। Happens when companies from different countries combine to create one unified company. जैसे कि मैंने एग्जांपल में बताया था कि डिफरेंट कंट्रीज से अगर कंपनीज आपस में मिलके एक तीसरी कंपनी बनाती हैं या एक नई कंपनी बनाती हैं, यूनिफाइड कंपनी बनाती है, तो उसको हम बोलते हैं Global Merger. Companies merge to increase their market reach, cut down on competition and benefit from shared resources, leading to cost saving and higher profits.
अब कंपनीज मर्ज क्यों करती हैं? मर्ज इसलिए करती हैं कि उनका जो मार्केट रीच है वो बढ़ जाता है। अगर Vodafone ने Idea के साथ हाथ मिलाया है तो Idea का मार्केट ऑलरेडी था, तो Vodafone का भी वो मार्केट रीच बढ़ गया। और जो कंपेटिटर्स थे, जो नेटवर्क प्रोवाइडर्स थे, cellular कंपेटिटर्स थे, उनसे अच्छे से फाइट हो सके, बराबरी की फाइट हो सके, इस वजह से भी मर्जर कर सकती हैं कंपनीज। और Vodafone ने अगर Idea के साथ हाथ मिलाया तो Idea के जितने रिसोर्सेज होंगे या Vodafone के जितने रिसोर्सेज होंगे, अब वो शेयर्ड होंगे दोनों कंपनीज के बीच में, ठीक है। और जो कॉस्ट लगेगी, हाँ, प्रॉफिट्स होंगे, ये रीजंस होते हैं कुछ मर्जर के, जो हम आगे आने वाली वीडियो में देखेंगे कि क्या Advantages होते हैं, क्यों कंपनियां करती हैं मर्जर या Acquisition. ये हम मर्जर की बात कर रहे हैं बस, ठीक है। Merging involves blending the company's operations, cultures and management, which can be complex due to different ways of doing business and legal requirements. Merging का मतलब हो गया कि कंपनीज जो मर्ज हो रही हैं आपस में, उनके ऑपरेशंस, कल्चर, मैनेजमेंट, वो सारा कुछ मर्ज हो रहा है, ठीक है। अगर मान लो मेरी कंपनी का मैनेजमेंट स्टाइल कुछ और था, कल को मैं किसी और कंपनी के साथ हाथ मिलाता हूँ, जाके बोलता हूँ चलो तीसरी कंपनी फॉर्म करते हैं दोनों मिलके, तो जो मेरा मैनेजमेंट स्टाइल है और जो दूसरी कंपनी का मैनेजमेंट स्टाइल है, जो कल्चर है, वो अलग हो सकता है। तो यहाँ पे कुछ दिक्कतें आती हैं Global Merger में, जो कि हम यहाँ पे बताया गया है कि इतना ऐसे हलवा नहीं होता है जो सब कोई खा लेगा। अभी हम बात करते हैं Global Acquisition की। Global Acquisition क्या होता है? Occurs when one company buys a controlling interest in a company located in another country, effectively taking control of it. Global Acquisition तब होता है जब एक कंपनी दूसरी कंपनी का एक स्टेक बाय कर लेती है पूरा का पूरा, मतलब कंट्रोलिंग स्टेक का मतलब हो गया 51% या उससे ज़्यादा, ठीक है। अगर वो बाय कर लेती है और उसका कंट्रोल अपने हाथ में ले लेती है, बोलती है भैया आज से जितने डिसीजन होंगे मैं लूँगा इस कंपनी के बारे में या मैं लूँगी इस कंपनी के बारे में, तो उसको बोलते हैं Global Acquisition. और ये भी दूसरी कंट्री में लोकेटेड होनी चाहिए। अगर इंडिया में ही हो रहा है तो उसको बस सिंपली Acquisition बोल सकते हो, अगर इंडिया की दो कंपनी ऐसा कर रही हैं तो। अगर एक कंपनी इंडिया की है, एक कंपनी यूएसए की है या यूनाइटेड किंगडम की है या लंदन वगैरह कहीं की भी है, तो उसको आप बोलोगे Global Acquisition, ग्लोबल लग जाएगा उसके साथ। Companies acquire others to quickly enter new markets, gain new technologies और एलिमिनेट कंपेटिटर्स। वही Global Merger वाले ही हैं इसके भी बेनिफिट्स, जिसकी वजह से कंपनी एक्वायर करती हैं। क्या है, न्यू मार्केट्स में बहुत ईजिली चले जाती हैं वो, क्योंकि दूसरी कंपनी का ऑलरेडी मार्केट बना हुआ है, तो एक्वायर अगर करती हैं तो उसका मार्केट शेयर ऑलरेडी मिल जाता है। न्यू टेक्नोलॉजीज़ मिल जाती हैं, दूसरी कंपनी के साथ शेयर्ड होती हैं टेक्नोलॉजीज़, और जो कंपेटिटर्स होते हैं उस कंपनी के, उसको अच्छे से फाइट करने में या कम्पीट करने में सहायता करता है Global Acquisition.
The purchase of company gains significant control over the acquired company's operation and strategic decision. अब यहाँ पे कंट्रोल की बात की गई है, मर्जर से ये कैसे अलग है? वहाँ पे कंट्रोल नहीं होता है किसी भी एक कंपनी के पास, दोनों के पास बराबर का कंट्रोल होता है। लेकिन यहाँ पे Global Acquisition में अगर देखा जाए तो एक कंपनी सिग्निफिकेंट कंट्रोल गेन कर रही है दूसरी कंपनी के ऊपर, कि जो भी स्ट्रेटेजिक डिसीजन लिए जाएंगे, जो भी ऑपरेशंस होगा दूसरी कंपनी में, जिस कंपनी ने उस कंपनी को खरीदा है वही लेगी वो सारे डिसीजन, जो खरीदार कंपनी है। इसका एग्जाम्पल जैसे कि मैंने बताया था कि Walmart जो यूएस बेस्ड कंपनी है, Walmart ने क्या किया था, एक्वायर कर लिया था फ्लिपकार्ट को, जो इंडिया की कंपनी है। अभी फ्लिपकार्ट जो है ना वो Walmart के अंडर ही आती है, ठीक है। और इसका दूसरा एग्जाम्पल हो सकता है, जैसे कि मैंने सबसे स्टार्टिंग में दिखाया था आपको इस वीडियो के, कि टाटा मोटर्स आपने सबने सुना होगा, इंडिया की कंपनी है टाटा मोटर्स। उसने क्या किया कि भैया जाके फोर्ड से क्या बोला ना, फोर्ड मोटर्स से बोला कि भैया आप अपना है ना जैगुआर का ऑपरेशन हमें दे दो और लैंड रोवर का ऑपरेशन हमें दे दो। तो वहाँ से जैगुआर खरीद ली पूरी की पूरी कंपनी और लैंड रोवर खरीद ली, ठीक है। अभी इंडिया में क्या बन गया है वो, या मतलब टाटा मोटर्स ने उसको क्या बना दिया है, J L R, Jaguar Land Rover बना दिया है, ठीक है। तो ये होता है Global Acquisition. फिर देखते हैं क्या Advantages होते हैं global mergers and acquisition के। अब बोलोगे सर आपने पहले तो अलग अलग बताया, अभी Advantages में आपने मर्ज कर दिया दोनों को, मतलब merger and acquisition का सेम बता रहे हो। भैया होता तो सेम है ना, मतलब कि दो कंपनियां आपस में मिल रही हैं, कैसे भी मिले, Walmart Flipkart अगर मिल रही है तो वो एक्वायर करने के तरीके से मिल रही है, Vodafone Idea मिल रही है तो वो मर्ज होने के तरीके से मिल रही है, मतलब एक तरह से दो कंपनियां इन्वॉल्व हैं इसमें, ठीक है। इसके क्या Advantages हो सकते हैं? सबसे पहला हो सकता है Market Expansion, जो कि हमने पढ़ा था कि कंपनीज नए मार्केट में ईजिली एंटर कर पाती हैं इसके ज़रिए, ठीक है, क्योंकि एक कंपनी का जो कस्टमर बेस होगा या ग्लोबल प्रेजेंस होगी वो दूसरी कंपनी एंजॉय कर लेगी ईजीली अगर वो मर्जर या Acquisition करती है तो। सेकंड होता है Economies of Scale. अगर आपने ऑपरेशंस को कंबाइन कर दिया तो आपका कॉस्ट कम होगा और आपके शेयर्ड रिसोर्सेज हैं ऑब्वियसली, तो आप बल्क में परचेज करोगे और स्ट्रीमलाइन कर सकते हो अपनी प्रोसेसेस को, ठीक है। क्योंकि अब तो पहले आप एक ही बिजनेस करते थे, अभी आपने दो कंपनियां मिला ली आपस में, फिर आप बिजनेस कर रहे हो, ठीक है। तो आप प्रोडक्शन भी बहुत ज़्यादा करोगे, परचेज भी बल्क में करोगे, जिसकी वजह से आपको Economies of Scale का एडवांटेज मिलेगा। Economies of Scale क्या होता है? कुछ नहीं होता है कि आपकी कॉस्ट कम रहती है। अगर आपने दो यूनिट बनाई तो आपकी पर यूनिट कॉस्ट दस रुपये थी, वही आप दस यूनिट बनाते हो तो आपकी पर यूनिट कॉस्ट कम होती रहती है, मतलब सात रुपये आ जाएगी या आठ रुपये आ जाएगी। तो कम होने का जो एडवांटेज है वो आपको merger and acquisition में देखने के लिए मिलता है। थर्ड होता है Increased Revenue. अगर आपने नए मार्केट में सर्व कर रहे हो, आप नए कस्टमर्स को सर्व कर रहे हो merger and acquisition के ज़रिए, तो आपकी ऑब्वियसली सेल्स तो बढ़ेगी ना, तो इसलिए आपका हाई रेवेन्यू पोटेंशियल भी वहाँ पे बढ़ता है।
फोर्थ होता है Diversification. अगर आप मर्जर कर रहे हो या Acquisition कर रहे हो डिफरेंट रीजन्स में जाके, मतलब आप इंडिया में हो, आप यूएसए में भी मर्जर Acquisition कर दिया आपने, वहाँ की कोई कंपनी के साथ हाथ मिला लिया, तो आपको जो रिस्क है वो भी स्प्रेड हो जाएगा। कल को इंडिया के मार्केट में कोई दिक्कत आती है तो यूएस में सेम दिक्कत नहीं आएगी, ठीक है। तो यूएस के बेसिस पे आप रोटी पानी खा सकते हो अपना, कोई दिक्कत नहीं है। जो भी प्रॉफिट्स आएंगे वहाँ से तो सिमिलर आते रहेंगे। तो आपका एक, एक तरह से रिस्क जो है वो स्प्रेड हो गया वेरियस मार्केट्स में, ठीक है। तो जो लोकल इकोनॉमिक डाउनटर्न्स हैं, जो भी लोकल रिफॉर्म्स हैं, उसका इम्पैक्ट ज़्यादा नहीं पड़ेगा आपके बिजनेस पे। फिफ्थ होता है access to new technology. Companies क्या कर सकती है, merger and acquisition के जरिए न्यू टेक्नोलॉजीज, पेटेंट्स, एक्सपर्टीज, वो सारी चीज़ें गेन कर सकती है, और जिससे उनको क्या मिलेगा, ऑब्वियसली कंपेटिटिव एडवांटेज मिलता है। और नेक्स्ट पॉइंट भी वही है, Elimination of Competition. अगर आप मान लो किसी मार्केट में हो, आपने बोला कि भाई इस मार्केट का सबसे बड़ा प्लेयर कौन है, उसी को एक्वायर कर लो। जैसे कि टाटा मोटर्स ने क्या किया, भाई ये जैगुआर का नाम था एक टाइम पे, ठीक है, लैंड रोवर का नाम था, टाटा मोटर्स ने क्या किया, चलो भैया इसी को खरीद लेते हैं जाके, कॉम्पिटिशन ही खत्म हो गया भैया, ठीक है। सेवन्थ होता है enhanced capabilities. Global merger and acquisition करके आप अपनी कैपेबिलिटीज़ को भी बढ़ा रहे हो, अपनी स्ट्रेंथ्स को बढ़ा रहे हो, एक्सपर्टीज़ को बढ़ा रहे हो, जिसके ज़रिए आप क्या करोगे, प्रोडक्ट और सर्विस जो भी आप ऑफर करते हो वो इम्प्रूव हो जाएंगी, ठीक है। मतलब पता नहीं आपने नोटिस किया होगा कि नहीं कि जब फ्लिपकार्ट को वॉलमार्ट ने ख़रीदा, ठीक है, तो फ्लिपकार्ट की जो सर्विसेज थी उसमें बहुत ज़्यादा इंप्रूवमेंट देखने के लिए मिली, उसमें बहुत ज़्यादा चेंजेस देखने के लिए मिले, ठीक है। और ये वाइस वर्सा भी होता है, कोई कोई कंपनी ऐसे ख़राब भी हो जाती है, लेकिन हम Advantages पढ़ रहे हैं तो अच्छी बातें करनी है बस, ठीक है। तो Tax Benefits होता है लास्ट पॉइंट, जिसका मतलब होता है कि अगर मान लो आप किसी और कंट्री में जाके बिजनेस कर रहे हो किसी और कंपनी के साथ मिलके, तो आपको वहाँ की कंट्री का फेवरेबल टैक्स ट्रीटमेंट जो भी होगा, मतलब इंडिया का टैक्स ट्रीटमेंट, अगर इंडिया का टैक्स जो भी प्रोसेस है वो आपको अच्छा नहीं लगता है या बहुत ज़्यादा रिजिड है, तो आप किसी और कंट्री में जाओगे तो वहाँ पे आपको Tax Benefits मिल सकता है, ठीक है, as compare to your local country, जिसकी वजह से अगर Tax Benefits मिल रहा है तो ऑब्वियसली कॉस्ट तो आपकी बचेगी, और कॉस्ट बचेगी तो फिर ये एडवांटेज हो जाएगा आपके बिजनेस के लिए। यही कुछ Advantages थे, I know थोड़े से ज़्यादा थे, लेकिन ये आप याद कर लोगे ना, इसको आप कहीं पे भी लिख सकते हो, ठीक है। बहुत ईजी Advantages हैं। आप बस ये सोचो कि आप दूसरी कंपनी के साथ अगर जाके हाथ मिला रहे हो तो आपको क्या क्या बेनिफिट मिल सकता है, ये सारे बेनिफिट मिल सकते हैं। अभी देख लेते हैं क्या Challenges होते हैं global merger and acquisition की। कुछ दिक्कतें भी तो आती होंगी भैया, इतने फ़ायदे हैं तो कुछ दिक्कतें आएंगी तभी तो रिस्क तो होगा ना कुछ ना कुछ। सबसे पहला होता है Cultural Differences. अगर मर्ज कर रहे हो आप किसी और कंपनी के साथ और वो कंपनी किसी और देश में है, तो उस देश का क्या कल्चर है, क्या कल्चर है, क्या मैनेजमेंट स्टाइल है, क्या कम्युनिकेशन प्रैक्टिसेस वो फॉलो करते हैं, क्या वर्क प्लेस नॉर्म्स हैं, वो सब आपको सीखना पड़ेगा, ठीक है। क्योंकि कल को आप मर्ज कर रहे हो तो आपको उनके साथ डे टू डे काम करना पड़ेगा, ठीक है, जो कि एक बहुत चैलेंजिंग टास्क होता है। अगर कुछ भी इधर उधर हुआ तो बहुत सारी मिसअंडरस्टैंडिंग्स पैदा हो जाती हैं, कॉन्फ्लिक्ट हो जाता है, इंटीग्रेशन में बहुत ज़्यादा दिक्कत आती है, उनके साथ ऐसे मिलके काम करने में बहुत ज़्यादा दिक्कत आती है।
सेकंड होता है Regulatory and Legal Compliance. अब किसी और कंट्री में अगर जाके आप merger and acquisition कर दोगे, वहाँ के क्या रेगुलेशंस हैं, ठीक है, क्या लॉज हैं, क्या कंप्लायंस रिक्वायरमेंट्स हैं, वो सब आपको फॉलो करनी पड़ेंगी। अगर आपने कुछ भी मिस कर दिया तो भैया तैयार हो जाओ, गवर्नमेंट की साइड से लीगल पेनल्टीज लग सकती हैं आपके ऊपर, आपका जो भी merger acquisition है वो डिले हो सकता है, या मतलब बहुत वर्स्ट केस सिनेरियो में आपकी जो डील है merger and acquisition की वो भी कैंसिल हो जाती है। थर्ड होता है Political and Economic Risk. अब जिस कंट्री में आप जाके सोच रहे हो कि merger and acquisition कर दूंगा किसी भी कंपनी के साथ, तो वहाँ की पॉलिटिकल सिचुएशन क्या है, वहाँ की गवर्नमेंट में अगर कोई चेंज हो गया तो क्या। कल को मान लो यूएस में आप जाके बिजनेस करने वाले हो, जो बाइडन अभी वहाँ का राष्ट्रपति है, मान लो कल को डोनाल्ड ट्रंप आ गया तो बहुत सारी चीज़ें चेंज हो जाएंगी वहाँ के प्रेसिडेंट के चेंज होने की वजह से, ठीक है, तो वो भी चीज़ आपको देखनी पड़ती है। फोर्थ होता है Integration Issues. Integration Issues मतलब आप merger and acquisition कर रहे हो तो आप उसके प्रोसेस को, जो दूसरी कंपनी है उसके ऑपरेशंस, सिस्टम्स, प्रोसेसेस, उनको इंटीग्रेट करना चाह रहे हो आपस में कि ठीक है, मान लो आज मैं इस तरीके से काम करता हूँ, कल को मैं किसी और कंपनी के साथ हाथ मिलाऊंगा तो उसका भी तरीका मैं जानने की कोशिश करूंगा और अपने तरीके में कुछ चेंज करने की कोशिश करूंगा, तो वहाँ पे Integration Issues बढ़ सकते हैं, ठीक है। और अगर आपने सही से इंटीग्रेशन नहीं किया तो इनएफिशिएंसीज बढ़ेंगी, लोग छोड़ छोड़ के जाने भी लग जाते हैं इसकी वजह से, ठीक है, और जो भी आपकी स्ट्रैटेजीज थी वो मीट नहीं होंगी ऑब्वियसली। फिफ्थ होता है Valuation Challenges. Merger and acquisition, जैसे कि मैंने स्टार्टिंग में बताया था, हलवा नहीं होता है, ठीक है, हम ऐसे अपनी लैंग्वेज में कहते हैं दाल भात का कौर नहीं होता है, पता नहीं आपकी लैंग्वेज में बोलते होंगे कि नहीं, आपको समझ आएगी नहीं। Valuation Challenges में आपको आंकना पड़ता है अकाउंटिंग स्टैंडर्ड से, मार्केट कंडीशन से, बिजनेस प्रैक्टिसेस से, कि जो कंपनी आप खरीदने जा रहे हो किसी और कंट्री में उसकी एग्जैक्ट वैल्यूएशन क्या है और कितना स्टेक आपको लेना है, कितने पैसे उस कंपनी पे खर्च करने हैं। अगर आपने सही से वैल्यूएशन नहीं किया तो आपके हाथ से बहुत सारी चीज़ें चली जा सकती हैं, फाइनेंशियल लॉसेज हो सकते हैं आपको, ठीक है। आपके जो भी आपने सोचा था कि भैया मैं इस कंपनी को खरीद के ये सारे सपने जो आपने देखे होंगे वो सपने एक बारी में आपके चकनाचूर हो सकते हैं, तो इसलिए वैल्यूएशन में बहुत ज़्यादा ध्यान देना चाहिए। फिर आता है Communication Barriers. अगर आप डिफरेंट कंट्रीज़ में जा रहे हो तो लैंग्वेज डिफरेंसेस होते हैं जिसकी वजह से Communication Barriers हो सकते हैं, ठीक है, क्योंकि आपको उस कंपनी के साथ काम भी तो करना है उस कंपनी को खरीद के, तो अगर सही से काम ही नहीं कर पाए, कम्युनिकेशन ही नहीं हुआ अच्छे से, तो बहुत सारे एरर्स होंगे, डिलेज होंगे और जो एम्प्लॉयज़ का मोटिवेशन है वो घटेगा। सेवन्थ होता है फाइनेंशियल रिस्क। फाइनेंशियल रिस्क जैसे कि अगर मान लो किसी और कंट्री का, क्योंकि वहाँ की करेंसी भी अलग होगी तो एक्सचेंज रेट में अगर कोई दिक्कतें आ गई, अगर एक्सचेंज रेट में कुछ भी चेंजेस हुए, इंटरेस्ट रेट में चेंजेस हुए, मार्केट कंडीशंस में कुछ भी चेंजेस हुए, तो उसका डायरेक्ट इम्पैक्ट पड़ेगा आपका फाइनेंशियल आउटकम्स पे। जो भी आपने सोचा होगा, आपकी कॉस्ट बढ़ सकती है, प्रॉफिटेबिलिटी कम हो सकती है, ठीक है, और जिसकी वजह से आपकी ओवरऑल सक्सेस भी बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट होती है merger and acquisition के जो भी आपने बेसिकली सपने देखे होंगे उसके लिए।
और ड्यू डिलीजेंस बहुत ज़्यादा रिक्वायर्ड होती है। अगर ड्यू डिलीजेंस आपको करनी है तो वो भी इतना ईजी नहीं होता है, उसके लिए भी बहुत ज़्यादा कॉम्प्लेक्स प्रोसेस है, ठीक है। ड्यू डिलीजेंस का मतलब हो गया वहाँ की कंपनी जो भी आप खरीदने जा रहे हो वहाँ की लोकल कंडीशंस क्या हैं, रेगुलेटरी एनवायरनमेंट क्या है, बिजनेस प्रैक्टिसेस क्या हैं, वो सारी चीज़ें आपको पहले से देखनी पड़ती हैं, ड्यू डिलीजेंस अपनी करनी पड़ती है, ठीक है, ताकि आपको खुद को भी ऐसे नॉलेज रहे कि जो कंपनी आप खरीदने जा रहे हो उसके बारे में आपको कितना पता है। ये हो गए कुछ challenges global mergers and acquisitions के। हमने Advantages देख लिए, Challenges देख लिए। अभी I know video थोड़ी सी लंबी हो गई है, आपको यहीं पे छोड़नी है तो आप छोड़ सकते हो, आपने बहुत सीख लिया global merger and acquisition के बारे में, इतना मोर देन इनफ है। अभी लास्ट स्लाइड में मैं डिस्कस करने वाला हूँ process, global merger and acquisition की क्या प्रोसेस होती है। देखनी है देख लो, कुछ छः सात पॉइंट्स हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। ऐसे स्ट्रेस मत लेना अगर याद ना हो तो, बस सुनते रहो जो भी मैं बोल रहा हूँ, ठीक है। क्या प्रोसेस होती है, कैसे आप दूसरी कंपनी के साथ जाके हाथ मिलाओगे या कैसे खरीदोगे आप दूसरी कंपनी, ठीक है। सबसे पहले आप करोगे स्ट्रैटेजिक प्लानिंग। आप बताओगे अपने आप को, अपने आप से बात करोगे मिरर के सामने बैठ के, भैया क्या ज़रूरत है मेरे को merger and acquisition करने की, कोई ज़रूरत है? जैसे कि अगर आपका गोल है Market Expansion करना, टेक्नोलॉजी को एक्वायर करना, अपनी कॉस्ट को कम करना, अपने ऐसे बहुत सारे गोल्स रखोगे अपने सामने, फिर देखोगे कि merger and acquisition की ज़रूरत है कि नहीं है मेरे को, ठीक है। और कंपनीज देखोगे कि कौन सी कंपनीज वो गोल्स आपके पूरे कर सकती है, उनको टारगेट रखोगे अपना। उसके बाद आप ड्यू डिलीजेंस करोगे, उस कंपनी के बारे में जानोगे, जो भी टारगेट कंपनी है आपकी उसकी एसेट्स कितनी हैं, लाइबिलिटीज़ कितनी हैं, कहाँ कहाँ से उसको पैसा आ रहा है, क्या क्या उसकी प्रॉफिटेबिलिटी है, ठीक है, और किसी लीगल चक्कर में तो नहीं पड़ी हुई है वो कंपनी, है ना, उसका कल्चर क्या है, आपकी कंपनी के साथ इंटीग्रेट हो पाएगी कि नहीं हो पाएगी, ड्यू डिलीजेंस करोगे। अभी कुछ किया नहीं आपने, बस आप अपने अपना होमवर्क कर रहे हो बेसिकली। फिर आप करोगे वैल्यूएशन एंड नेगोशिएशन। अभी आप एक्चुअल काम करना शुरू करोगे कि जो भी आपकी टारगेट कंपनी थी उसको वैल्यू करोगे, वैल्यू एज इन उसके पैसे डिटरमाइन करोगे कि कितने रुपए की है वो कंपनी, ठीक है। इसके लिए बहुत सारे मेथड्स यूज़ होते हैं, तो ऐसे फाइनेंशियल या प्रैक्टिकल उसमें नहीं जाते हैं, बस ये समझ लो कि आप उसके वैल्यू देख रहे हो कि कितने की मैं ले सकता हूँ ये कंपनी, ठीक है। नेगोशिएशन करोगे कि भैया क्या क्या प्राइस रहेगा, पेमेंट स्ट्रक्चर क्या होगा, क्या क्या कंडीशंस होंगी, कुछ conditions and terms and conditions भी आपको वहीं पे डिफाइन करनी पड़ती है। और नेगोशिएशन में क्या होता है ना कि आप उस टारगेट कंपनी के साथ जाके बात भी कर रहे हो, ये नहीं कि भाई अपने जो भी डिसाइड कर दिया कोटेशन उसको भेज दिया, हाँ भैया इतने रुपये में हम खरीद रहे हैं, उसके साथ जाके बात करो कि भैया इतना रुपये हमने वैल्यूएशन लगाया है, आपको कुछ नेगोशिएट करना है, कुछ ऑफर डील देनी है, कुछ भी चेंजेस करने हैं टर्म्स एंड कंडीशंस में, तो वो सारे यहाँ पे इस स्टेप पे होते हैं। फोर्थ होता है डील स्ट्रक्चरिंग। एक बार कंपनी मान जाती है कि हाँ भैया चलो मर्जर करना है या Acquisition करना है, तो यहाँ पे डिसाइड होता है कि क्या करें, मर्जर करें, Acquisition करें, जॉइंट वेंचर करें, स्ट्रेटेजिक अलायंस करें, करें तो क्या करें। फोर्थ होता है एक बार आपने डिसाइड कर लिया कि करना क्या है, तो फिर उसके बाद आप अप्रूवल लोगे, जो भी रेगुलेटरी अप्रूवल्स होते हैं, जो भी पेपर वर्क होते हैं एजेंसीज से, और जो भी मतलब आपकी ज़रूरी थोड़ा ना कि इंडियन एजेंसी से ही बस अप्रूवल हो गया, आप किसी और कंट्री में जा रहे हो तो वहाँ की भी जो रेगुलेटरी अप्रूवल्स आपको लेने पड़ेंगे गवर्नमेंट एजेंसी से, वो भी आप लोगे। जो भी आपकी कंपनी के शेयर होल्डर्स होंगे या उन कंपनी के शेयर होल्डर्स होंगे उनसे भी अप्रूवल लेना पड़ता है कि भैया आगे जाके हम ये एक्वायर करने वाले हैं वाली कंपनी, तो उनका भी अप्रूवल बहुत ज़्यादा नेसेसरी होता है। फिर उसके बाद क्लोजिंग करते हैं। क्लोजिंग का मतलब जो भी ट्रांजैक्शन होती है, जो भी पैसे का लेन देन होता है, वो सारा चीज़ होता है। यहाँ पे ख़त्म नहीं हो जाती है merger and acquisition process. Last एक स्टेप होता है इंटीग्रेशन करना, ठीक है। अभी merger and acquisition आपने कर दिया, मतलब कि खरीद ली उस कंपनी को, उसके बाद आप इंटीग्रेट करोगे, कंबाइन करोगे ऑपरेशंस को, सिस्टम्स को, प्रोसेसेस को दोनों कंपनीज के बीच में, ठीक है, ताकि आप ये इंश्योर कर सको कि एक स्मूथ ट्रांजिशन हो गया है, वो कंपनी एक्चुअल में मर्ज हो गई है और काम स्मूथली चल रहा है अब, ठीक है। तभी आपका merger and acquisition process सफल होगा या ख़त्म होगा, ठीक है। तो यही था इस वीडियो में। I hope आपको समझ में आया होगा क्या होता है global mergers and acquisition. तो अगर कोई भी डाउट है इस वीडियो में तो प्लीज़ नीचे कमेंट सेक्शन में लिख देना और सब्सक्राइब कर देना चैनल को। सब्सक्राइब बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, एजुकेशनल चैनल है, गंदी बात नहीं कर रहे हो अगर आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर रहे हो तो सब्सक्राइब करते हुए जाना है और लाइक हो जानी चाहिए वीडियो। लाइक के साथ साथ आप कमेंट में कुछ भी लिख सकते हो, जैसे कि आपको अगर फीडबैक देना हो इस वीडियो के लिए या आपको किसी और टॉपिक पे वीडियो चाहिए तो भी आप कमेंट में लिख सकते हो, ठीक है। तो कमेंट में लिख दिया करो यार, बातचीत करते रहा करो और मैं ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट्स का रिप्लाई करने की कोशिश करता हूँ। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye, take care, have a nice day.